आज हम इस वीडियो 13 ए में LESSON- 13 MULTIPLES का बेसिक करेंगे और बेसिक में है MULTIPLES की डेफिनेशन, कॉन्सेप्ट। ठीक, तो क्या है MULTIPLES, इसको देखते हैं एक बार। तो MULTIPLES मीन्स होता है उस नंबर्स का मल्टीप्लाई अनदर नंबर से। ठीक है, जैसे a multiple is the result of multiplying the given number by another number. Clear? जैसे हम बात करें 6 है तो 6 के मल्टीपल कौन कौन से हैं, 2 और 3 हैं। जैसे 2 3 या 6 होते हैं, इस तरह से। हमने एग्जांपल्स की बात की तो एग्जांपल्स में भी सिंपल है, राइट 2 MULTIPLES ऑफ 5, तो 5 के 2 MULTIPLES आपको फाइंड आउट करने हैं। तो फाइव वन जा फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। सिंपल MULTIPLES का मीन्स होता है टेबल, MULTIPLES का मीन्स होता है टेबल, उस नंबर का टेबल फाइंड आउट करना। क्लियर? तो MULTIPLES मीन्स समझ गए आप लोग। तो किसी भी नंबर का टेबल फाइंड आउट करना उस नंबर का मल्टीपल होता है। अब हम बात करें जैसे, अ, 5 MULTIPLES निकालना है किसी नंबर के, तो उस नंबर का टेबल 5 तक पढ़ लो। अगर हमको बात करें किसी नंबर्स का 7 MULTIPLES निकालना है किसी नंबर, जैसे मान लो कि 8 का 7 MULTIPLES निकालने हैं, तो 8 का टेबल 7 तक पढ़ लो। 8 वन जा एट, एट भी मल्टीपल है, एट टू जा सिक्सटीन, सेवन सिक्सटीन भी मल्टीपल्स है, 24 भी मल्टीपल्स है। ठीक है, इस तरह से। तो MULTIPLES मीन्स सिंपल होता है उस नंबर का टेबल, और जितने कह रहे हैं वहाँ तक टेबल। जैसे हम टू का, टू के 10 MULTIPLES निकालना है तो 2 का पहाड़ा 10 तक पढ़ें, 2 का टेबल 10 तक पढ़ें हम लोग। 2 4 6 8 10 और 12 14 16 18 20, ये सभी के सभी, ये सभी के सभी MULTIPLES हैं किसके, 2 के। एक बात और बताएं आपको, एक बात और नोट करना आप लोग कि MULTIPLES जो होते हैं वो किसी भी नंबर्स के इन्फिनाइट हो सकते हैं, अनगिनत कितने ही हो सकते हैं, आप उसकी लिमिट नहीं होती है। लेकिन अगर हमसे क्वेश्चंस में कह रहे हैं कि 2 MULTIPLES निकालना है, 3 MULTIPLES निकालना है, तो तो लिमिट है। लेकिन कह रहे हैं कि 2 के MULTIPLES निकालिए तो, तो ये खत्म ही नहीं होंगे फिर। 22, 24 ऐसे सो ऑन लास्ट तक, इन्फिनाइट तक। ठीक, तो कहने का मीन्स ये है कि MULTIPLES मीन्स होता है किसी नंबर्स का टेबल फाइंड आउट करना। ठीक, उसके बाद क्या है, हमने एग्जांपल्स की बात की तो MULTIPLES ऑफ 8, तो 8 के MULTIPLES की बात करें तो एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन भी मल्टीपल है, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी, एट सिक्स जा फोर्टी एट, इस तरह से आगे भी MULTIPLES होंगे। और कहाँ तक होंगे हमको नहीं पता, लेकिन जितने कह रहे हैं जैसे हमको 1 2 3 4 5 6 MULTIPLES ऑफ 8 6 का निकालिए आप, मतलब 6 MULTIPLES निकालिए 8 के, तो इस तरह से इतने ही काफ़ी हैं। ठीक है, इतने ही काफ़ी हैं। लेकिन अगर हमसे कहें कि 8 के MULTIPLES फाइंड आउट कीजिए तो, तो इसकी तो कोई लिमिट ही नहीं है, कहाँ तक होंगे कोई नहीं पता हमको। इन्फिनाइट होते हैं, इन्फिनाइट मीन्स होता है इसकी कोई लिमिट नहीं होती है। ठीक है, तो लिमिट कहने का मीन्स है कि MULTIPLES की कोई लिमिट नहीं होती। और बात करें फैक्टर की, तो फैक्टर्स की लिमिट होती है।
अब जैसे हम बात करें हम सिक्स के फैक्टर, तो सिक्स के फैक्टर कौन से हैं, टू और थ्री, ये फैक्टर्स होते हैं और ये मल्टीपल होता है इधर वाला। तो ये फैक्टर तो लिमिट होती है, किसी भी नंबर्स के फैक्टर की लिमिट होती है और multiples की कोई लिमिट नहीं होती, अनलिमिटेड होते हैं, कहीं ना कहीं मीन्स ये है। तो आप लोग समझ गए इस बात को, ठीक है। अब हम बात करें होमवर्क की। होमवर्क हमने आज का दिया है आपको, तो होमवर्क में आपको तीन क्वेश्चंस दिए हैं हमने। तो होमवर्क में find the four multiples of seven, find the five multiples of six, find the seven multiples of eight. इस तरह से आपको हमने तीन क्वेश्चंस दिए हैं, ये तीनों के तीनों आपको सॉल्व करना है, सेल्फ सॉल्व करना है, अच्छे से करना, ना समझ में आए तो आप हमसे क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। और करना नहीं समझ में आए तो करना, बिल्कुल करना, ठीक। तो आज हमने LESSON- 13 स्टार्ट किया और उसका बेसिक ही समझाया था कि multiples क्या होते हैं, उसका कॉन्सेप्ट समझाया था। तो multiples मीन्स हम आपको फिर बता देते हैं कि टेबल होते हैं, किसी भी नंबर का टेबल होता है। Multiples मीन्स सिंपल है ये, बस इससे ज़्यादा सिंपल आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस यहीं तक। Thank you, bye.